नमस्कार में जितेंद्र जेन और आप देख रहे हैं खबर समय जगत आई नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा तरीन खबरों पर जोत्र लिंग दर्शन बंध होने के बाद भोजन के लिए परिशान हो रहे भक्तो विक्षों एवं नर्मदा परिक्रमावासियों को दोनों समय शुद्ध एवं ताजा भोजन संस्था के उज्जैन ओमकारिश्यर के भक्तुदार वित्रित किया जा रहा है जिसका बड़ी सं जोत्र लिंग चोहान ने बताया है कि हम लोग बड़े ही भागशाली हैं जो हमें पबित्र नगरी ओमकारिश्यर जोत्र लिंग में दान पुन्य करने का बसर मिला है भूले नात की किरपा से सो दोसो गरीब आदवी का अब बेट पलता है पन को इस बात की खुसी है लाग लावन में अधिरुदेवों की बेड़ना से ये भल्लाना चल रहा है इस मत्सायोग भी करते है बहुत अच्छा चल रहा है और आणिश्यर माया के दर्सन हो रहे हैं उमकार आणारा की दर्सन उनकी पेड़ना से उज्जे नासरम से गुरु मारा ज्ये के आपके जिले में आपके जहां भी तीर तेस्तान है आप बंडारे चालू करो और उसी उनके प्रणा से छे मेने से यह बंडारा चल रहा है और अभी तक भी निरंतर चल रहा है और उसके पहले भी चलता रहा है और जब तक भी गुरु मारा की देहा रहेगी जब तक चलता रहा है और हमारे बीच में डेरेश्वर मंदिर वाले बाबा है उनके खुब हमको उन्ची प्रेना और स्रद्धा के मिल रहा है उनका अश्रा सारा पुरा है तो इसले उसले हमको जगा भी अच्छी मिली और अभी तक भी जब तक चले जब तक भी उनका हमको आशिरवाद मिलता रहेगा गुरु महाराज का अभी तो हमको बोल देना हम चला देगे अभी तो हमरे बात गुरु महाराज जो बेठे हैं उनकी दया एतनी है कि कभी कमी में आ रहे हैं जब जब बनाने वाले भी आ जाते हैं तो स्वयम भी बनाते हैं विल्दब दोस्वाद्ने का भोजन देली चल रहा है अभी हम दित्रन करके आए और जा रहे हैं बना पेगे भी बनाते हैं खुला भी बाटते हैं ये सबी समय मिले वेसा कभी खिजडी कभी बाटी चुर्मा आमरस चावल सब्दी पूरी जो भी बेडिया मीठी चर्की जो भी समय से आ जाए हम से जो भी बनता है अलग-अलग रोज भजन मनाते जो भी खिला रहे हैं तो खिजडी खिला रहे हैं ऐसा मी मा कांजी महाराज जेन अश्रम मक्सी रोड पे है बिंगलेश्वर रेजो इस्टेशन के पास में बहुत बड़ा अस्रम है उनकी पेड़ना से चल रहा है और उनकी पेड़ना से डेरेश्वर मंदीर में हम जब इनका भी हमका अच्छा सारा मिला तो जब से अच्छा चल रहा है पूरे नगर में और जा भी भोजन बाटने का है वहाँ जाते है जुला पूर जाते है जाते है जा भी में नाम भगवान सिंग चववान है खरगोन जीले का हूँ कबर समय जगत के लिए खंडवा से दीपक चाबरी की रिपोर्ट